CAPF AC 2021 का Interview जो है वो आपका एनी हाउ आपका नवंबर में हो जाएगा। जो भी यूपीएससी से कम्युनिकेशन हुआ, जो भी यूपीएससी से, तो उन्होंने बोला है, या तो अभी तो एक्चुअल में बात हुआ तो एक कैंडिडेट को तो उन्होंने बोला था, एक दो कैंडिडेट से बात हुई थी तो बोले कि अक्टूबर एंड के लिए, लेकिन एनीवे आप नवंबर में एनी वे रेडी रहो। यस, दिस इज ट्रू कि आपको मिनिमम थ्री वीक्स का टाइम देते हैं, थ्री वीक्स पहले शेड्यूल को पब्लिश कर देते हैं। तो Interview ऐसा है नहीं कि आप सोचोगे कि थ्री बुक्स पढ़ने हैं, हमें फोर बुक्स पढ़ने हैं। आप नवंबर के लिए एनी टाइम प्रिपेयर रहो, नवंबर में किसी भी टाइम स्टार्ट आपका हो सकता है। इस वीडियो में हम एक डिस्कस करेंगे कि what interview board wants from you. ये क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है, रेगुलर रूप से कैंडिडेट द्वारा पूछा जाता है। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, इस पर ऑब्वियसली है मैंने और भी चीज़ें डिस्कस की है, इसको अलग वे में हमने करके डिस्कस किया है, लेकिन इसमें स्पेसिफिक हम इस इशू को डिस्कस कर रहे हैं। तो कहीं भी जब आप Interview बोर्ड में जा रहे हो तो ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि ये कैंडिडेट उस स्टैंडर्ड का है, मिनिमम एक स्टैंडर्ड रखता है, क्योंकि इसके पहले ही ये जो रिटेन क्वालिफाई करके आया है, रिटेन में दो पार्ट है, Paper 1 है, Paper 2 है, और फिजिकल मेडिकल, एक तरह से फिजिकली शारीरिक रूप से भी आप अच्छे हो और मानसिक रूप से भी अच्छे हो। मानसिक आपकी जो टैलेंट है, वो स्किल है, वो आपको पहले चेक किया गया कि आप रियली मेंटली अलर्ट हो, मेंटली चीज़ों से जो घटनाएं आपके पास हो रही है आसपास, जो आपने अलेवेंथ में पढ़ा था, ट्वेल्थ में पढ़ा था, टेंथ में पढ़ा था, एट्थ में पढ़ा था, सिक्स क्लास में पढ़ा था, क्या वो चीज़ों को बेसिक आपके पास कमांड है? यदि आप भूल भी गए थे तो उसको क्या आप फिर से रिकैप्चर कर सकते हो, रिकलेक्ट कर सकते हो, उसको पढ़ सकते हो? तो यदि आप उन चीज़ों को कलेक्ट कर सकते हो, उनको आप समझ सकते हो, इसका मतलब है कि मेंटली आप एटलीस्ट उस कंडीशन में हो जहां ये रोल परफॉर्म कर सको। यस, जो आपके सपोज एक सर्विसमैन होते हैं तो एक सर्विसमैन का कट ऑफ जो है नो डाउट आपका कम होता है, एक सर्विसमैन में कट ऑफ बहुत कम जाता है। लेकिन आप यदि 2019 का फॉर एग्जांपल 2020 का मार्क्स देखो तो कुछ कैंडिडेट एक सर्विसमैन में होते हैं, वो भी बहुत अच्छे होते हैं। एक सर्विसमैन का ये मतलब नहीं है कि वो कैंडिडेट बहुत खराब स्थिति में है। हाँ, बहुत सारे जो कैंडिडेट्स होते हैं चूंकि वो उनका पढ़ाई से नाता ऑलमोस्ट टूट चुका हुआ होता है, जो सीरियसनेस में आप पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल जो ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो उतना वो लोग के पास टाइम भी नहीं होता है, और चूंकि वो लोग बहुत सारे होते हैं, कुछ लोग हैं टेंथ पास करके गए, कुछ लोग हैं ट्वेल्थ पास करके गए, यस कुछ लोग हैं जो कि ग्रेजुएशन सपोज वहीं कर लेते हैं। बहुत सारे लोग हैं ग्रेजुएशन कर लेते हैं, लेकिन ग्रेजुएशन जब करोगे तभी तो इसमें एलिजिबल हो गए। कुछ लोग हैं कि ग्रेजुएशन करते करते रहते हैं, उसी समय हो जाता है, तो फिर कुछ लोग हैं कि उसको छोड़ दिए, फिर बाद में डिस्टेंस से कर लिए, या कुछ है चलो ठीक है थोड़ा एग्जाम फाइनल ईयर का बाकी है तो उसको जा करके दे दिए, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशंस बहुत सारे होते हैं। लेकिन नॉर्मल में ओपन कैटेगरी में हो तो एटलीस्ट आपका मिनिमम स्टैंडर्ड है, Paper 1 में भी है, Paper 2 में भी, अर्थात आप Paper 1 में भी, अब जस्ट सोचो कि Paper 1 में आपने बहुत अच्छा किया, Paper 2 में आप 50 मार्क्स भी नहीं ला पाए, तो आप Interview में पहुंचोगे नहीं, उतना मिनिमम रिक्वायरमेंट है। तो जब हम Interview बोर्ड में जाते हैं तो हमारी भी आ, कुछ आशा होती है कि हमारा भाई एक जो होता है कि जैसे देखो हम जब रिटन क्वालिफाई करते हैं तो ऑलमोस्ट 99% लोगों से आप बेटर हो, तब आप ग्रुप में मानो, अपने अपने कैटेगरी में मानो, ठीक है, कि यदि आप जनरल कैटेगरी में हो तो जनरल कैटेगरी वाले को तो सबसे ऊपर होना होता है, उसके बाद और सपोज ओबीसी है तो ओबीसी में मोर और लेस बराबर ही होता है, समटाइम लिटिल डिफरेंस होता है, समटाइम जो होता है इक्वली हो जाता है। इवन समटाइम देखा गया कि हायर Cut off फाइनल गया है ओबीसी का, तो जनरल और ओबीसी में अभी डिफरेंस नहीं है। आ, आप एस सी एस टी में भी हो तो एटलीस्ट अपने कैटेगरी में तो 99% से बेटर होते हो, तो रिटर्न क्वालिफाई करते हो। जब रिटर्न क्वालिफाई करते हो तो रिटर्न में 6 टाइम रिजल्ट दिया जाता है, जितने एक्चुअल में सीट्स हैं 6 टू 7 टाइम्स का, समटाइम 6 टाइम, समटाइम 6.2 टाइम्स, 6.3, 6.4, 6.5 इस टाइप में दिया जाता है, क्योंकि उनको पता है कि बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं वो फिजिकल में बाहर हो जाएंगे, या इधर PST physical standard test, physical efficiency test या फिर मेडिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, इनमें से बहुत सारे कैंडिडेट बाहर हो जाएंगे। कुछ का है सपोज कि चेस्ट एक्सपेंशन नहीं हो रहा है, कुछ का चेस्ट नहीं पूर रहा है, कुछ का है हाइट लिटिल कम हो गया, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जो रनिंग नहीं कर पाए, कुछ ऐसे हैं जो गोला नहीं फेंक पाए, कुछ ऐसे हैं जो लॉन्ग जंप नहीं कर पाए, कुछ ऐसे हैं जो मेडिकल में बाहर हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के फिर जो कैंडिडेट बचते हैं मोर और लेस 3 टाइम्स बचते हैं, जितने सीट्स हैं उसके ऑलमोस्ट 3 टाइम्स होते हैं। कुछ टाइम सपोज 3.5 भी है तो कुछ टाइम आपका लिटिल लेसर भी है, तो 3 के आसपास जो है 3 टाइम्स करीब करीब कैंडिडेट बचते हैं। तो उसमें से आपका जो है फाइनल सिलेक्शन 1/3, यानी कि जब आप Interview बोर्ड में पहुंचते हो तो आपका 1/3 जो है वो कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाएंगे और बाकी कैंडिडेट जो है रिजेक्ट हो जाएंगे। जो रिजेक्ट हो जा रहे हैं, हमेशा ध्यान रखो, जो Interview बोर्ड में पहुंच चुके हैं वो हर कोई डिजर्व करते हैं, हर कोई उस स्टैंडर्ड में है। फ्यू एक्सेप्शंस होते हैं, few exception are everywhere, okay.
लेकिन अदरवाइज जो मेजोरिटी ऑफ कैंडिडेट हैं वो मिनिमम उस स्टैंडर्ड के हैं। अब जैसे ही आप Interview बोर्ड में जाते हो तो एक चीज है कि आपने जो रिटर्न में किया उसको आप कुछ नहीं कर सकते हो, उसको चेंज नहीं कर सकते हो, और ना तो रिटर्न का मार्क्स, आपका रिटर्न का मार्क्स Interview बोर्ड के पास होता है कि उनके पास प्री कंसीव्ड नोशन हो कि अरे इसको क्या मैंने Interview लेने से फायदा है, इसका तो ऐसे भी सिलेक्शन नहीं होना है, ये चीज नहीं होता है। वो जब भी आप Interview बोर्ड में जाते हो तो वो आपको हर को इक्वल मानते हैं, उनको भी नहीं पता है, आपको भी एग्जैक्ट नहीं पता है, आपको पता होता है क्योंकि आप Paper 1 का तो एटलीस्ट मार्क्स मोर और लेस क्लोज में आपको होता है, आइडिया होता है कि हमारे पास इतना है। लेकिन Paper 2 में भी आप एग्जैक्ट नहीं कर सकते हो कि हमें कितना मिला होगा। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनको रहता हाँ ठीक है मोर और लेस हमारे आसपास में 10 मार्क्स के डिफरेंस में, क्योंकि एग्जैक्ट कोई भी नहीं कर सकता है, एग्जैक्ट कहना इम्पॉसिबल है। वो फ्यू एक्सेप्शन की आपने जस्ट गेस दिया हाँ इतने, किसी का उतने आ गया, तो वो एक्सेप्शन होते हैं, अदरवाइज आप प्रॉपर नहीं कर सकते हो क्योंकि Paper 2 जो है सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव में आप एब्सोल्यूट कह ही नहीं सकते हो। सेम एग्जामिनर किसी कॉपी को 3 टाइम्स 4 टाइम्स चेक करेगा तो हर बार वो अलग-अलग मार्क्स देगा, सेम एग्जामिनर सेम कॉपी, तो वो हम नहीं कर सकते हैं। तो इंटरव्यूअर आपसे चाहता क्या है Interview बोर्ड में? इंटरव्यूअर आपसे ये नहीं चाहता है कि आप जाओगे और प्रॉब्लम सोल्व कर दोगे। सपोज आपने आईटीबीपी फर्स्ट चॉइस दिया तो आपसे वो नहीं चाहता कि ये जाएगा, हिम तेंदुआ इसको कहा जाता है, तो ये जाएगा और पूरे चाइना बॉर्डर का जो भी तिब्बतियन बॉर्डर का है उसकी सारी समस्याएँ खत्म हो जाएगी, वन मैन आर्मी ये ब्रिगेडियर सूर्यदेव सिंह टाइप का जाएगा और पूरी समस्या सोल्व कर देगा। तो ये नहीं पूछेंगे कि हाँ जी 5 इयर्स में तुम्हारा क्या प्लान है, इसको बताओ, इस प्लान को प्रूव कर दिए कि तुम पूरी समस्या समाप्त कर दोगे तो हम ले लेंगे। ऐसा कुछ नहीं होता है। वो भी जानते हैं कि टाइम लगेगा, ट्रेनिंग करेगा, सिलेक्शन अभी होगा नहीं होगा, लेकिन ये इतना मैच्योरिटी रखता है या नहीं। एक ग्रेजुएट है, मेंटली अलर्ट है तभी रिटर्न क्वालिफाई करके आया है, फिजिकली फिट है तभी वो फिजिकल करके आया है, मेडिकली फिट है तभी वो मेडिकल में पास होकर के आया है। तो फिजिकली मेडिकल और रिटर्न पास करके आया है तो एटलीस्ट वो डिजर्व करता है कि वो फोर्स में जाए और वो कमांडिंग रोल में आने का वो उसके पास क्षमता है इस कैंडिडेट के पास। अब आप जाते हो तो यस आपने आईटीबीपी दिया है तो आपके पास पूरा खाका नहीं होना चाहिए कि हम कैसे आईटीबीपी की समस्याएँ जो है उसको हम समाप्त कर देंगे। लेकिन आईटीबीपी क्या काम करती है, आईटीबीपी के क्या स्ट्रेंथ है, आईटीबीपी के क्या वीकनेस है और आईटीबीपी में कहाँ इंप्रूवमेंट की जरूरत है, रिसेंटली कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है, गवर्नमेंट ने कोई एक्शन लिया है जिससे कि आईटीबीपी को ठीक-ठाक किया जा सके, तो ये आपकी समस्या है, इन पर आपको वर्क करना है। आपने सपोज इंजीनियरिंग ग्रेजुएट आप हो तो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो तो आपको एक्सपर्ट उसके फील्ड में नहीं होना है, लेकिन मिनिमम आपको इतना जानना है कि हाँ हम जो हैं आईटीबीपी में यदि जा रहे हैं, आईटीबीपी में यदि इंटर कर रहे हैं तो हमारे पास इतनी ये है, हम इतने डिजर्व करते हैं कि हाँ हमने यदि 4 इयर्स इंजीनियरिंग किया है तो कुछ बेसिक मिनिमम हम जानते हैं।
हो सकता है थ्री इयर्स बैक आपने इंजीनियरिंग किया हो, फोर इयर्स बैक किया हो, मैकेनिकल इंजीनियरिंग किया, आपका इंटरेस्ट नहीं था, आप गए जोश में थे कि हम मैकेनिकल इंजीनियर बन जाएंगे, अच्छा इंजीनियर बनेंगे, लेकिन फिर आपने वहां गए किसी आप आर्मी ऑफिसर को, किसी एयरफोर्स ऑफिसर को, या फिर किसी डॉक्यूमेंट्री को आपने देखा, किसी मूवी को देखा, किसी नोवेल को पढ़ा, किसी को बुक को पढ़ा, या आपके बीच में से कोई फ्रेंड है उसके घर में गए, उसके चाचा जी जो हैं वो ब्रिगेडियर थे और आप उनसे काफ़ी प्रभावित हुए, जब वो हाथ आपसे मिलाए तो लगा नहीं ये होना चाहिए, आपने डायरेक्शन चेंज कर दिया। तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग तो आपने कंप्लीट कर लिया, लेकिन आपका इंटरेस्ट बीच में नहीं रहा। अब इंटरेस्ट नहीं रहा तो उस चीज पर पूरी फोकस करने से कोई ज्यादा मतलब नहीं है, आप प्रिपरेशन स्टार्ट। तो ये चीज आपको जस्टिफाई करना है कि यस ये घटनाएं हुई, ये सारी चीजें हुई। अब सारे ये तो नहीं जानते हैं ना कि आप ब्रिगेडियर टिक्का खान से आप मिले हो या नहीं मिले हो, वो तो सीधी सी बात है, आप बोलोगे कि सर ब्रिगेडियर टिक्का खान है तो उनसे हम मिले, वो हमको काफी प्रभावित किए। अब वो पूछने भी नहीं जाएंगे कि अरे यार ब्रिगेडियर टिक्का खान ऐसा तो हम इंडियन आर्मी में कोई नहीं जानते, ऐसा उनको भी नहीं पता है और आपको भी नहीं पता, लेकिन आप स्टोरी, लेकिन वो स्टोरी आपके आंखों में झलकना चाहिए कि रियली जो कुछ मैं बोल रहा हूँ ये इसमें सच है, इसमें ट्रूथ है। नरेंद्र मोदी जी से आप देखो कोई भी चीज बोलते हैं तो लगता है कि आप ये वहां थे, उन्होंने बोला कि बांग्लादेश को आजाद कराने में, बांग्लादेश के आजादी में हमने अहम भूमिका निभाया। अब सोचो वो कितने छोटे थे और वो बोलते हैं फिर भी झूठ बोल रहे हैं, ये सबको पता है, आ, लेकिन प्रदेश के प्रधानमंत्री कॉन्फिडेंटली बोल रहे हैं कि बांग्लादेश को आजाद कराने में हमने उस जिस एज में हम थे उसी में हमने अहम भूमिका निभाए और जेल भी गए और ये सारी चीजें की है। अब कोई पूछा कि आप जेल गए कहाँ, रिकॉर्ड कोई कुछ उस पर नहीं बोले, तो वो आप उस लेवल से कॉन्फिडेंटली ये चीज को बोलो। अब किसी ने एसएसबी दिया तो आप प्रूव करो कि एसएसबी क्यों आपने दिया, ये उसकी समस्याएं नहीं पूरा आप समाप्त कर दोगे, लेकिन वो क्या है उसके बारे में आप तो। अब ये आप नहीं बोलोगे कि सर पीसफुल हम चाहते हैं, पीस चाहते हैं, ठंडा ठंडा कूल कूल रहे, इस वजह से आईटीबीपी हमने दिया है कि मुझे ठंडा पसंद है और मैं इस वजह से, तो यदि ठंडा पसंद है तो बेटर है कि आप शिमला में रूम ले लो, फ्लैट ले लो या जो भी है, या फिर आप अपना जॉब जो है ऐसी जगह ये करो जहाँ की ठंडा हो, कोडाईकनाल चले जाओ, मसूरी चले जाओ, ठीक है, ऊटी चले जाओ। ये विकल्प नहीं है ना कि सर हमको ठंडा पसंद है इस वजह से हम आईटीबीपी जा रहे हैं। आप किस प्रकार फोर्स में यूजफुल हो सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है। आप जो जा रहे हो आप अपनी सुख सुविधा के लिए नहीं जा रहे हो, आप अपने बेनिफिट के लिए नहीं जा रहे हो, आप जा रहे हो कंट्री को सर्व करने के लिए। आप कंट्री को सर्व करोगे तो वो जो जो आपका फर्स्ट है, सेकंड चॉइस है, उसके बारे में जानो। In fact all five participating force है उसके बारे में जानोगे तो Interview बोर्ड ये आपसे चाहती है। एक जो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई स्ट्रीम आपने किया होगा तो एक हम लोग, चूंकि मैं मेरा आईटी था, इनफैक्ट ऑब्वियसली मैं एक डबल ग्रेजुएशन मेरे पास है, मैं बीए भी हूँ फिलोसफी और इकोनॉमिक्स मेजर से, और मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग भी किए हुए हूँ। नॉर्मली इंडियन इन जो यूनिवर्सिटी होते हैं उसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जैसे स्पेशलाइजेशन शायद अब आने लगा होगा, लेकिन हमने जिस टाइम किया था लॉन्ग टाइम बैक, तो उस समय सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग स्पेशलाइजेशन जैसा नहीं होता था। लेकिन हमारे कॉलेज में जो था तो वो कंप्यूटिंग इन जनरल कंप्यूटिंग था उस समय, अब बहुत सारे ब्रांच हो गए उसमें, लेकिन कंप्यूटिंग था, स्पेशलाइजेशन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हमारा था। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में एक एसआरएस आप पढ़ते होगे, शायद सुना होगा आपने, सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट्स स्पेसिफिकेशन। किसी भी सॉफ्टवेयर को जब आप डेवलप करते हो, किसी भी सॉफ्टवेयर को आप बनाते हो, तो उसमें एसआरएस इंपॉर्टेंट होता है कि सॉफ्टवेयर का एक्चुअली रिक्वायरमेंट क्या है। जब तक आप उस रिक्वायरमेंट को नहीं जानोगे तब तक आपका सॉफ्टवेयर जो आउटपुट है वो कैसे देगा। Uh, कुछ एग्जाम्पल, जैसे एक एग्जाम्पल गति, uh, जो आपका ये था, जो कुरियर सर्विस था, तो Gati courier service long time back, जब अभी सॉफ्टवेयर बनना इंडिया में अभी उतना ज़्यादा फेमस नहीं हुआ था, अभी ये अपने नेसेंट स्टेज में था, तो आई एम अहमदाबाद एक विकल्प मैगजीन लाती है। तो since I was preparing for the at that time for CAT, तो मैं उनको पढ़ता था कभी-कभी विकल्प मैगजीन को, तो उसमें एक केस स्टडी गति पे था। तो गति जो भी था, सोचो वो सॉफ्टवेयर बनाया गया प्रॉपर तरीका से कि जो भी है कुरियर सर्विस को ट्रैक किया जाएगा, या बनाया, बहुत दिन लगा, टाइम लगा पूरा बनाते के साथ, जैसे उसको लाइव किया वो विद इन सेकेंड क्रैश कर गया और वो पूरा सिस्टम जो भी था वो खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि आपने जो रिक्वायरमेंट था उस रिक्वायरमेंट को प्रॉपर समझा नहीं। आप रिसेंट में कुछ टाइम में देखोगे कि कुछ टाइम पहले की बात देखो तो जो आईटीआर था, इनकम टैक्स रिटर्न या फिर जीएसटी था, वो सब में बहुत प्रॉब्लम होता था, बहुत ग्लिचेज होता था। इसका कारण क्या? जैसे सपोज इन्फोसिस ने सिस्टम बनाया, अब सिस्टम को आपने रिक्वायरमेंट गवर्नमेंट ने कुछ दिया, सपोज आपने दिया कि टेन करोड़ यूजर यूज करेंगे, थोड़ी देर के लिए मानो कि टेन करोड़ यूजर का मतलब है कि टेन करोड़ पीपल, टेन करोड़ ट्रांजैक्शन उसमें से होगा, उसमें फिल किया जाएगा, और वो होने लगा कितना, फोर्टी करोड़। रिक्वायरमेंट आपने दिया टेन करोड़ का, आप यूज कर रहे हो फोर्टी करोड़, तो वो सिस्टम क्रैश होगा, उसमें प्रॉब्लम आएगा, उसमें बग्स आएंगे। तो सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन होता है कि आपका जो रिक्वायरमेंट है उसको स्पेसिफाई। अब ये मैं क्यों बोल रहा हूं, ये सारी चीज मैं इस वजह से बोल रहा हूं कि आपने कुछ स्पेसिफिकेशन पहले ही प्रेजेंट किया हुआ है। आपने लास्ट ईयर ट्वेंटी वन वाले जो इंटरव्यू इस बार नवंबर में दोगे, लेकिन DAF तो आपने लास्ट ईयर ही भरा, वन ईयर आपका हो जाएगा DAF का। तो उस समय कुछ आपने अपने बारे में बताया था कि I am person X, उस पर्सन ने जीवन में इतने तीर मारे हैं, ये तुर्रम खान, इधर गोल्ड मेडल, इधर हमने, अ, ग्रुप लीडर रहे, इधर क्रिकेट में हमने अच्छा किया, इधर हम Indo US, uh, exchange, student exchange programme में पार्टिसिपेट किए, ये हम कैनेडियन यूनिवर्सिटी में गए टू मंथ्स के लिए इंटर्नशिप के लिए, या जो भी कुछ हर कैंडिडेट का अलग-अलग है। कुछ है फॉर एग्जांपल कि सर हमने वन ईयर दुबई में वर्क किया है, रियली, अ, है ऐसे कैंडिडेट, अ, हमारे पास जो, अ, इंटरव्यू गाइडेंस में है, तो वो फॉर एग्जांपल दुबई में वो वर्क किए वन ईयर। अब डियर तुम दुबई में वन ईयर रहे तो दुबई के बारे में तो कुछ जानोगे ना, और दुबई और इंडिया में तुमको क्या डिफरेंस पता चलता है? तुम इंडिया में पूरे लाइफ रहे, दुबई में एक साल रहे, कुछ डिफरेंस तो पता करोगे। बोलोगे सर हमको कुछ नहीं पता, हम तो गए बस काम किए, काम करके लौट आए। तो ऐसा नहीं होता है ना कि आप एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो, आप वहाँ गए, आप बैंगलोर में रहे, यहाँ हैदराबाद में रहे और वहाँ गए, आप वर्क किए, आप यहाँ आए, तो आप डिफरेंस कुछ तो पता करोगे। ऐसा नहीं है ना कि आपको चेन में बांध करके रखा था, काम करवाता था, फिर आप सो जाते थे। तो अवेयरनेस, जो चीजें आपके साथ हुई, आपके फॉर एग्जाम्पल फादर, अ, सपोज, अ, किसी भी CAPF में एएसआई हैं या फिर हेड कांस्टेबल हैं, तो उनके जो कार्य हैं उनसे जो, अब सपोज कोई ऐसे डिपार्टमेंट में वो हैं जहां की जो कुछ क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है उसको वो रिवील नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो जो इंफॉर्मेशन, जो कुछ चीजें, जो वर्क पब्लिक डोमेन में है उसके बारे में तो कभी आप डिस्कस कर सकते हो। बिलीव मी, समटाइम ये होता है कि कुछ कैंडिडेट, uh, बोलेंगे कि सर, uh, हमारे पिताजी वर्क को, अपने वर्क को फैमिली के साथ शेयर नहीं करते हैं, कोई भी वर्क। अब जब उन्हें पता है कि उनका बेटा इस फोर्स में गैजेटेड ऑफिसर बनना जा रहा है, तो जो इन्फॉर्मेशन क्लासिफाइड है उसको नहीं बताएंगे, जो इन्फॉर्मेशन ना बताने लायक है वो तो नहीं बताएंगे, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन पब्लिकली ओपन में अवेलेबल है वो क्यों नहीं बता सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल यदि उन्होंने ए के फोर्टी सेवन से फायरिंग की है तो ये तो इन्फॉर्मेशन ऐसा नहीं है कि ए के फोर्टी सेवन के बारे में किसी को कुछ पता नहीं है। इनफैक्ट मार्केट में बहुत जगह देखोगे कि इलीगल ए के फोर्टी सेवन बहुत जगह, अ, मिलते रहता है। दैट्स मीन कि ए के फोर्टी सेवन कुछ लोग बनाना पूरी तरह से जान रहे हैं और कुछ ऐसे बना देते हैं कि वो बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, बहुत अच्छे तरीके से वो वर्क कर रहा है। तो ऑब्वियसली है जिसकी जो ए के फोर्टी सेवन बना रहा है तो उसके पास इंफॉर्मेशन है। और एन नंबर ऑफ, या फिर आप रेगुलर देखते हो टेररिस्ट से पकड़ा गया या कोई एंटी सोशल एलिमेंट है शहर में, हो सकता है कुछ लोग कभी-कभी है छुटभैये हैं, वो भी उनके पास भी, अ, ए के फोर्टी सेवन है। तो अब आपके फादर फोर्स में है, ए के फोर्टी सेवन से वो फायर कर रहे थे, उन्होंने ये किया, तो उसके बारे में थोड़ा इंफॉर्मेशन। अब C G R L for example है, Carl Gustav rocket launcher, UBGL है for example under barrel grenade launcher. तो यदि सीजीआरएल, यूबीजीएल ये सब के बारे में यदि वो करते हैं तो उसमें कोई ये दिक्कत नहीं है। मान के चलो कि फॉर एग्जांपल का एसोसाइडो, बहुत सारे चीजें होती है, तो जो क्लासिफाइड है उसको नहीं बता सकते हैं। लेकिन ये तो, लेकिन अब आप बोलोगे कि सर हमारी उनसे भेंट ही कभी-कभी होती है, बचपन में बस एक दो साल साथ में रहा, फिर उसके बाद तो मुझे जब से होश संभाला मैं हॉस्टल में ही हमेशा रहा। ये विकल्प नहीं होता है। आप कभी ना कभी हर आदमी जो है वो डिस्कशन करता है, और यदि आप अपने पेरेंट्स से, फैमिली मेंबर से या कुछ ऐसे डिस्कस नहीं कर रहे हो तो दैट्स मीन आप में इंटरपर्सनल स्किल्स की कमी है, और आप अपने यूनिट में जब जाओगे तो शायद यही रवैया आप अपने जवान के साथ रखोगे। शायद आप ये चीज को फील नहीं कर पाते हो कि हमने तो ये चीज बोल दिया, इसका मतलब ये है कि आप कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहे हो। और जब भी एज ए आप यूनिट में होते हो तो आप एक गार्जियन के तौर पे होते हो, आप उस ढंग से बात करते हो। जैसे मैं आई स्टिल रिमेम्बर कि जब मैं uh, सिलचर में हुआ करता था तो सिलचर में एक तरह से आ, हमारा काम था आर एन डी ब्रांच में, आ, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट ब्रांच था, उसमें कुछ कुछ काम होते थे कि चलो ठीक है न्यूज में वगैरह जो कुछ है उसको ट्रैक करना, उसको चीज़ों पर वर्क करना, कुछ जो स्लाइड्स वगैरह टीचिंग वाले होते थे उसमें थोड़ा सा सुधार कहीं कर सकते हैं, या केस स्टडी वगैरह है उसको प्रॉपर फॉर्मेट में रखना, या कभी ट्रांसलेशन वर्क। तो उसमें से कुछ जो जवान होते थे तो उनकी कुछ कुछ समस्याएं, आई रिमेंबर कि एक टाइम तब डिप्टी कमांडेंट सर थे, उन्होंने बोला ना कि ऐसा कुछ लोग का प्रॉब्लम था आधार कार्ड में, तो सर ने उन लोगों को बोला कि जो आधार कार्ड में प्रॉब्लम है तो वो आधार कार्ड वाला इशूज कुछ कुछ है, वो आप यहाँ आर एन डी ब्रांच में चले जाओ, रंजीत सर हैं और सोलोमन सर हैं, तो हमारे बैचमेट थे सोलोमन, तो बोले कि उन दोनों, अब कुछ लोग का आधार नहीं बना हुआ था, अगला दिन वो इन बोले सर आधार बना दीजिए। उन्होंने बोला डियर जो सर ने बताया होगा उस चीज को आपने पूरा नहीं सुना, उसमें से कुछ उन्होंने बताया था कि जिनका कुछ प्रॉब्लम है वो उनसे पूछो कि एक्चुअली या तो आधार में आप इनरोल कर चुके हो, आपने आपके पास अभी मिला नहीं है, तो उसको किस ढंग से हम डाउनलोड करें। तो हमने बहुत लोगों को जैसे प्रिंट करके उस चीज़ को दे दिया, प्रिंट करके, या कुछ कुछ को था जो प्रॉब्लम। अब देखिए क्या है, तो जब बहुत लोगों को जो हम लोगों से इंटरेक्शन में नहीं थे, उस चीज़ के बाद बहुत सारे लोग जो थे वो प्रॉपर तरीका से मिलने लगे कभी कभी करके। अब यदि आपके जवान आपसे मिलने आते हैं, ठीक है, आप उनसे थोड़ा सा बात करो। कुछ लोग थे ऑब्वियसली काफ़ी सीनियर हमसे, बहुत ज़्यादा सीनियर सीनियर थे, लेकिन ऑब्वियसली रैंक वाइज हमसे नीचे हैं। तो जब रैंक वाइज हमसे नीचे हैं तो क्या है, वो आपको एक फोर्स में डिसिप्लिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, तो आपके पास उस ढंग से वो बिहेव करते हैं, वो डिसिप्लिन में रहते हैं, लेकिन फिर भी आप उनसे अच्छे तरीके से बात करते हो। जहाँ रूल्स है, जहाँ डिसिप्लिन है वहाँ डिसिप्लिन, लेकिन जहाँ लिटिल कैजुअल टॉक करने का स्पेस आपके पास होता है तो वो चीज़ करना चाहिए, क्योंकि हम वहाँ हमारा अटैचमेंट इस ढंग से था कि हम उनको कोई पनिशमेंट नहीं दे सकते थे, कुछ उस ढंग से चीज़ों को नहीं कर सकते थे।
तो हमसे लोग, हम लोगों से, हम दो तीन लोग जो थे तो उनसे वो लोग बहुत सारी चीज़ें खुल करके बात करते थे। दूसरा क्या था कि हम लोग तीन थे तो तीन में से एक तमिलनाडु के थे, एक सोलोमन मणिपुर के थे। तो अब हिंदी प्रॉपर तरीका से मुझे ही आती थी, उन लोगों को हिंदी उतनी अच्छी नहीं आती थी, तो उसके कारण भी था मेरा पॉइंट ऑफ कांटेक्ट मतलब ज़्यादा था, क्योंकि मेजोरिटी जो जवान होते थे वो हिंदी में ही कम्युनिकेट करते थे। तो इवन क्लास वगैरह लेना होता है था तो हिंदी में चीज़ों को कम्युनिकेट, तो उसमें मुझे ही ये रहता था। तो ऐसी सिचुएशंस होती है कि आप जब उस टाइम में होते हो तो ये इंटरपर्सनल स्किल्स जो है डायरेक्ट आपसे इस ढंग से नहीं पूछेंगे, लेकिन वहाँ वो जजमेंट जो है, मैं ये स्टोरी इस वजह से ही बता रहा हूँ कि आपको लगेगा कि हम कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं या हम स्टडी के ड्यूरेशन में इस ढंग से रहे कि हमें दूसरे लोगों से बात करने का मौका नहीं मिला। तो ये आपका जो होता है इंटरपर्सनल स्किल्स भी आपके पास होनी चाहिए। जो Interview क्या है, पर्सनालिटी टेस्ट आपको बोला जाता है कि आप एज ए पर्सन कैसे हो। पर्सनालिटी टेस्ट, वो ये Interview नहीं एक्चुअली लिखते हैं, वो पर्सनालिटी टेस्ट लिखते हैं। तो पर्सनालिटी टेस्ट में आपका क्या है कि आप क्या पर्सन हो, नॉलेज के बारे में डाउट नहीं है उनको। उनको मैंने बोला ना कि एक सर्विसमैन है, उन्हीं के बारे में नॉलेज के बारे में डाउट है, क्योंकि उसमें से कोई ट्वेंटी मार्क्स, थर्टी मार्क्स और फोर्टी मार्क्स Paper 1 में लाए हुए हैं, फिफ्टी मार्क्स लाए हुए हैं, फिर भी उनको पता नहीं है कि इसने कितना लाया है। लेकिन उसमें तो शायद एक सर्विसमैन वाला में ऑब्वियसली है, उनको भी बाद में तो वो भी देखते हैं ये ना कि हाँ इसको अच्छा इतना मार्क्स आया रिटर्न में। लेकिन आप एक जनरल कैंडिडेट के हो, एक ओबीसी कैंडिडेट हो, एस सी एस टी भी हो, तो आपका कट ऑफ एक स्टैंडर्ड में जाता है। तो नॉलेज के बारे में मोर और लेस उनको डाउट नहीं है। उनको ये है कि हाँ ये हिंदी भी तो मतलब ये सॉरी ये English भी जानता है थोड़ा बहुत अच्छा खासा, और ये जीएस भी जानता है, ये साइंस की भी इसकी पकड़ है, क्योंकि साइंस में ट्वेंटी और ये थर्टी क्वेश्चन के आसपास हम पूछ रहे हैं, साइंस में भी इसकी पकड़ होगी, मैथ में भी थोड़ी पकड़ है और चीज़ें। अब उसी में कुछ बेसिक्स प्रश्न पूछेंगे। उस बेसिक प्रश्न में मान के चलो कि आपसे न्यूटन का सेकंड लॉ पूछ दिए, न्यूटन का थर्ड लॉ पूछ दिए, तो क्या आप उस बेसिक को सिर्फ आपने exam में कर लिया या फिर आप उसको जानते हो, उसको समझा सकते हो, लिटिल आप समझा सकते हो, दैट्स फाइन, इट्स ओके कि आप वो उस चीज को, उस विषय को समझाने के लायक हो। तो हमेशा ध्यान रखो कि जो कुछ आपने लिखा है, आपका जो स्पेसिफिकेशन है, आपका जो जो आप पर्सन हो, वो उनके पास पहले से है, वो डॉक्यूमेंट आपने सबमिट किया हुआ है। आप ये नहीं कह सकते हो कि सर सर एक्चुअली ना फॉर्म हमने भरा ही नहीं, हमको तो अभी जब हम Interview का तैयारी करने लगे तब हमको पता चला कि अच्छा अरे ये हमारे वाला में भी लिखा हुआ है। तो ये नहीं होना चाहिए, आप उस ढंग से नहीं होना चाहिए कि आपके DAF में क्या लिखा हुआ है ये आपको पता नहीं है। जैसे आई रिमेंबर लास्ट अगस्त, अगस्त 2021 मैं बैंगलोर जा रहा था, तो अ, मुझे फ्लाइट इलाहाबाद से लेनी थी, तो मैं पटना से गया था, पटना से इलाहाबाद गया था, फिर इलाहाबाद से मुझे बैंगलोर जाना था।
तो मेरा फ्रेंड है, मैं उसकी मम्मी ने कुछ चीज़ें दी थी, तो उसमें जो जो कोकोनट होता है, तो जो नारियल का गोला होता है, एक्चुअली वो अलाउ नहीं होता है, वो कंप्लीट गोला है। तो वहाँ जब गए तो एक्सरे मशीन में मैंने बैग डाला, तो वहाँ उन्होंने पूछा नारियल का गोला आपके पास है? मैंने बोला नहीं। तो बोला ये तो यहाँ दिखा रहा है। तो फिर मुझे ध्यान आया कि अच्छा अच्छा हो सकता है उसकी मम्मी ने दे दिया होगा, क्योंकि मैंने तो वो पलट करके नहीं देखा। हाँ, मैं ये इतना तो जानता हूँ ना कि वो जो भी कुछ दे रहे हैं, वो कुछ जो चीज़ दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो कोई भी आ, गलत चीज़ देंगे, वो खाने पीने का ही चीज़ था। फिर मैंने उसको देखा कि नारियल का ये है, तो उन्होंने बोला नारियल इस ढंग से नहीं ले जा सकते हो। तो फिर आ, बोले कि या तो डिस्पोज करो या खाओ या जो कुछ करो। फिर मैंने फ्रेंड से पूछा, तो फिर वो बात किया कस्टमर केयर से, तो उसने बोला एक्चुअली क्या है कि उसको उसको फोड़ करके उसको ला सकते हो। तो फिर मैंने एक्चुअली मैंने ले आया, ठीक है। तो वो सिचुएशन तो ऑब्वियसली बात है कि हम उस ढंग से क्या है, तो ये मेरी गलती है कि मैं उससे कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूँ कि नहीं ये नहीं है, तो बोला कि वहाँ दिख रहा है और आप कह रहे नहीं है। तो समटाइम वो ऐसा सिचुएशन आ जाता है। तो अब आप यहाँ इस चीज़ को यहाँ आप नहीं कह सकते हो कि सर नहीं मुझे नहीं पता है कि ये हमने चीज़ लिखा है। आप DAF भरे हो, आप रिस्पॉन्सिबल हो, इवन इफ किसी और ने भरा है तो आप उसके जिम्मेदार हो। आप ये नहीं कह सकते हो कि इस चीज़ का सर ये तो मैंने ऐसे ही कर दिया। आपने न्यू कोई भी चीज़, हैबिट, हॉबीज या कोई अचीवमेंट है उसको आपने किया हुआ है, दैट्स फाइन। जैसे आपने फॉर एग्जांपल वहाँ जो चीज़ जो कोर्स कंप्लीट किए हो उसी को मेंशन करना होता है। तो मान के चलो कि उस समय आप ग्रेजुएट हो चुके थे, पोस्ट ग्रेजुएशन में फर्स्ट ईयर आपने कंप्लीट कर लिया था, सेकेंड ईयर में आप थे, लेकिन अभी आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आया था। तो उसको अब आप बता सकते हो कि इस ड्यूरेशन में हमारा जो पोस्ट ग्रेजुएशन था वो कंप्लीट हुआ, या फिर मैं वन पोस्ट ग्रेजुएशन था, डबल पोस्ट ग्रेजुएशन हमारा ये कंप्लीट इस ड्यूरेशन में हुआ। तो आप एडिशन कर सकते हो, कोई भी चीज जो है आप ऐड कर सकते हो कि सर इस बीच में हम गांव में कुछ दिन रहे और गिल्ली डंडा खेलना सीख गए, तो गिल्ली डंडा में बहुत मजा आया, तो ये चीज आप कर सकते हो। लेकिन आप उसके पहले लिखे हुए थे कि सर क्रिकेट खेलते हैं, और फिर बोलोगे कि नहीं सर क्रिकेट से अब आपको कोई मतलब ही नहीं है, गिल्ली डंडा में जो मजा आ रहा है वो किसी और गेम में नहीं है, तो आप ये नहीं कर सकते हो। आपको जो भी है एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो आप, एक्स्ट्रा जो हर पर्सन जो लर्निंग है किसी भी चीज़ का, तो लर्निंग जो है वो लाइफ लॉन्ग चलते रहता है, वो जीवन भर चलते रहता है, वो आप हमेशा लर्न करते रहते हो। ओके, सो आप ये लर्न करो, आप चीज़ों को लर्न करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप जितना लर्न करो वो अच्छा है, जितना एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज भी कर रहे हो। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में क्या है, आप जो मेन टास्क है, सपोज आप स्टडी कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, उसके बाद आप अपने लिए टाइम निकाल रहे हो, दैट्स वेरी गुड, ये अच्छा है, ये एक अच्छी हैबिट है, वो करो। लेकिन जो कुछ आपने मेंशन किया हुआ है उस चीज को लिखो। अब सपोज बहुत सारी चीजें होती है, कि आप अपने फैमिली या जो भी है उसके बारे में, या आप जिन जिन जगहों पे रहे हो, अ, बहुत सारे जगह में आप रह चुके हो लाइफ में, तो कुछ चीज़ों को, कुछ स्पेस प्लेस को आपने मेंशन किया हुआ है। जैसे एजुकेशन में मान के चलो किसी ने टेंथ किसी और जगह से किया, ट्वेल्थ किसी और शहर से किया, ग्रेजुएशन किसी और शहर से किया, पोस्ट ग्रेजुएशन किसी और शहर से किया। दैट्स मीन ये है कि आपके आइदर, अ, पेरेंट्स में से कोई या, अ, दोनों या फिर एक ही जॉब करते हैं, तो उसमें से वो जो है उनका मूवमेंट होते रहता था। तो ऑब्वियसली वो मेनली टेंथ ट्वेल्थ तक होता है। अदरवाइज फिर ग्रेजुएशन में समटाइम है कि आप अपने मर्जी से, अ, डिसीजन लेते हो कि हाँ ठीक है, हमने एंट्रेंस दिया, हमको सपोज इंजीनियरिंग कर रहे थे तो मुझे ये इंजीनियरिंग कॉलेज मिला, तो उस शहर में आप चले जाते हो। क्योंकि किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज जाते हो तो वो अपने आप में एक, अ, शहर अपने आप में है, या कह सकते हो एक अपने आप में गांव है, एक अपने आप में ग्रुप है। अ, कुछ कुछ कैंपस क्या है, अ, टू हंड्रेड एकड़, थ्री हंड्रेड एकड़, फाइव हंड्रेड एकड़, थाउजेंड एकड़ के आपके कैंपस होते हैं, तो वो अपने आप में देखोगे कि बहुत बड़ा, अ, प्लेस है। तो वहाँ आप अपनी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन वो अपने मर्जी से करते हो। लेकिन यदि आपका डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे है, tenth twelfth different different city से किए हो, तो उन सिटी के बारे में जो आपने वहाँ रहे, वहाँ का कुजीन क्या है, वहाँ, अ, कुछ चीज़ें क्या है। अब फिर सपोज आप एक स्पोर्ट्स पर्सन हो, यदि एक स्पोर्ट्स पर्सन हो तो डिसिप्लिन आपके लाइफ का एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होता है। कुछ तो उसके बारे में चीज़ों को करोगे कि कोई भी स्पोर्ट्स है, खेल है। अब क्रिकेट आप खेलते हो, इसका मतलब ये नहीं है कि क्रिकेट के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन रखोगे, लेकिन आपने सपोज लिखा स्ट्रीट प्ले या जो भी है, तो जो भी आप करते हो उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके बारे में, आप उसके बारे में जो है माइन्यूट डिटेल हर चीज नहीं रखोगे, लेकिन कॉमन नॉलेज तो आपको रखना होता है, कॉमन नॉलेज। तो इंटरव्यूअर यही आपसे मेजोरिटी चाहता है कि आप जो पर्सन हो, हमने, आई रिमेंबर, uh, जब हमारे टाइम में इंटरव्यू था तो मेरा प्रोफेसर हेमचंद गुप्ता का बोर्ड में था उस समय, और मेरे फ्रेंड का, अ, रजनी राजदान मैम के बोर्ड में था। तो रजनी राजदान फिर जस्ट उसके कुछ दिन बाद ही, जब हम लोग का इंटरव्यू हुआ था उसके कुछ दिन बाद ही वो यूपीएससी की चेयरपर्सन बनी थी। तो रजनी राजदान मैम, अ, सबका ऑब्वियसली है, एक फोटो आप फॉर्म के टाइम में भरे हुए होते हो, एक फॉर्म फिर आप फोटो लेटेस्ट आपको फोटो मांगा जाता है इंटरव्यू में, तो सबको बोलती है या ये फोटो तुम्हारा ही है, लग नहीं रहा है, दूसरा फोटो क्यों नहीं लाया तुम, क्या तुम बहुत दिन के लेके आए हो? तो कभी कभी बहुत कैंडिडेट को डांटती थी कि तुम हो और ये फोटो है, जब अभी खिंचाए हो तो ये लग क्यों नहीं रहा है, इस ढंग से। इसका मतलब क्या कि जो कैंडिडेट आप, तो वो तो एक तरह से फिजिकल अपीयरेंस की बात कर रही थी कि यार फोटो में डिफरेंट आया हुआ है, तुम डिफरेंट, अ, लुक में लग रहे हो। इसका मतलब यही है ना कि आप जो पर्सन एग्जाम दिया, जो पर्सन DAF भरा, क्या वही पर्सन है? हमारे पास स्पेसिफिकेशन है, ये एक्स पर्सन। जैसे फिलोसफी में आ, हम लोग को पढ़ना ये होता था कि जैसे कोई भी चीज़ है, आपने गाय को देखा है, आपने नीलगाय को सपोज नहीं देखा। अब गाय को देखा वो आप जानते हैं, लेकिन किसी ने आपको नीलगाय का स्पेसिफिकेशन दिया, आपने अभी तक नीलगाय को नहीं देखा है, वो स्पेसिफिकेशन आपके पास है। आप जंगल में जा रहे हैं, आपके सामने नीलगाय आया, तो जो स्पेसिफिकेशन आपने आपके माइंड में है वो स्पेसिफिकेशन आया तो आप ये पहचाने, अच्छा अच्छा ये नीलगाय है। या आप किसी पर्सन से मिलने जाते हो तो एक्चुअल में आप कभी उस पर्सन को से मिले भी नहीं हो, उसके फोटोग्राफ्स भी आपके पास नहीं है, लेकिन वो सपोज आपको स्टेशन पे लेने आते हैं तो आपके चाचा मौसा ताऊ बोलते हैं कि देखो ये आदमी ऐसा है, इस ढंग का कपड़े पहने हुए होगा, मोर और लेस इसकी इतनी हाइट है, बाल बाल उस ढंग से इसका होगा, चेहरा उसका होगा। अब हो सकता है कि जिस टाइम में आप गए तो रेड ड्रेस के लिए उन्होंने बोला था, तो red dress suppose red shirt जो है थ्री फोर पर्सन पहने हुए हैं, लेकिन और चीजों से आप कंपेयर करोगे फिर आपको जो अप्रोप्रिएट लगेगा उस आदमी के पास कि अच्छा अच्छा आप ही हमें लेने आए हैं या, तो बोलेंगे हाँ। इसका मतलब क्या है कि आपने नहीं मिला है, लेकिन जो स्पेसिफिकेशन है वो स्पेसिफिकेशन से मैच कर रहा है। तो आपका DAF जो है वो जो DAF आपका है, DAF जो आपको मिला हुआ है वो स्पेसिफिकेशन है, वो आपके पास रिकॉग्नाइज करने का कि हाँ ये कैंडिडेट है, इसने ये ये चीज लिखा हुआ है कि हम इतने डिजर्व करते हैं, वन ईयर पहले हमारी कंडीशन ये थी और आज मैंने इसमें कुछ ऐड किया है। दैट्स मीन मैं फॉरवर्ड लुकिंग पर्सन हूँ, बैकवर्ड लुकिंग पर्सन नहीं हूँ। मैंने लाइफ में लर्निंग को कभी नहीं छोड़ा है। इवन इफ वर्स्ट केस में मैं सेलेक्ट ना भी हूँ तो मैंने अपने जो मूल्य हैं, जो वैल्यूज हैं, उसमें कुछ एडिशन किया है, सब्ट्रैक्शन नहीं किया है। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जिसमें आ, मैं बहुत ज़्यादा उस पर टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, उसको जस्टिफाई की सर इंजीनियरिंग मैंने किया नो डाउट रियली, लेकिन वो फोर इयर्स हो गए हैं, तो उस फोर इयर्स में हमारे चूँकि मैं गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ और वो आपका दिख रहा है कि आप पहले भी सपोज टू टाइम्स अपीयर हो चुके थे या जो भी है, या किसी का जस्ट टू इयर्स बैक आपने प्रिपरेशन स्टार्ट किया, टू इयर्स बैक आपने इंजीनियरिंग कंप्लीट की और ये स्टार्ट किया, क्योंकि वन ईयर तो आपका DAF फील हो किए हुए हुआ, उसके पहले आपने एग्जाम दिया। तो अब सोचो ये ट्वेंटी वन है, तो ट्वेंटी वन वाला का इंटरव्यू होने हैं, तो आपने अगस्त ट्वेंटी वन में एग्जाम दिया, तो अगस्त ट्वेंटी वन में एग्जाम दिया तो ऐसा नहीं है ना कि आप प्रिपरेशन प्रिपरेशन के लिए नॉर्मली यूपीएससी का जो स्टैंडर्ड एग्जाम है तो उसमें वन ईयर का टाइम चाहिए। अब नॉर्मली कुछ ऐसे हैं जो सिक्स मंथ में कर सकते हैं, कुछ है थ्री मंथ्स में कर सकते हैं। Few exceptions are everywhere, but एक स्टैंडर्ड है, वन ईयर का टाइम चाहिए होता है प्रिपरेशन के लिए, उस स्टैंडर्ड में पहुँचने के लिए। तो वन ईयर से आप प्रिपरेशन कर रहे थे, अगस्त में लास्ट exam हुआ, तो यानी कि मोर देन टू इयर्स तो ऐसे ही हो गया। तो आप जस्टिफाई चीजों को करोगे कि हाँ ये ये सिचुएशन है, इंजीनियरिंग मैंने की, इस कारण से मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ। या फिर है कि आपके पास अपॉर्चुनिटी था, आपने ये लिखा कि जेई एडवांस हम क्वालिफाई कर गए थे, उसके बाद लिखा आप बीए, तो आप स्पेसिफिकेशन दोगे। फॉर एग्जांपल जैसे संजीव बिखचंदानी नौकरी डॉट कॉम के जो फाउंडर हैं, उनको आईआईटी में एडमिशन हो रहा था, वो क्वालिफाई भी कर गए थे, तो बोले नहीं यार फोर इयर्स आईआईटी में लगाऊँगा, उससे अच्छा थ्री इयर्स में ग्रेजुएशन हो जाएगा, वन ईयर में सेव कर लूँगा। ऐसे भी लोग हैं, एक्सेप्शन हैं, वो ऐसे सोचने वाले। कुछ लोग हैं आईआईएम में अहमदाबाद में एडमिशन हो रहा, बोले नहीं रहने दो यार, दो साल जो पढ़ूँगा उसमें दो साल में मैं बिजनेस अपना स्टेब्लिश कर लूँगा। तो you have to justify, every person is unique. आप बहुत सारे लोग को देखोगे सिविल सर्विसेज क्वालिफाई नहीं हो पाए, लेकिन पता चला कि टॉप के इकोनॉमिस्ट हो गए हैं। ओके, तो एन नंबर ऑफ पीपल हैं। राजनाथ सिंह सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन करते थे, नहीं हुआ, आज भारत सरकार के रक्षा मंत्री हैं, लास्ट टाइम में भारत सरकार के गृह मंत्री रह चुके हैं। ये इसका कोई मतलब नहीं है ना कि आप किसी चीज में आ, किसी फील्ड में थे, उस फील्ड में सक्सेस ना हो पाए या उस फील्ड में आपने कंटिन्यू नहीं किया, इसका मतलब आपके अंदर स्किल्स नहीं है, आप यूजफुल एसेट नहीं। आपको प्रूव करना है कि आप जो हैं बर्डन नहीं है कंट्री पे। अभी फॉर एग्जांपल आप लाइबिलिटी हैं, लेकिन आप लॉन्ग टर्म में लाइबिलिटी नहीं है, वो एसेट बनने के प्रोसेस में है। आप पूरी तरह से लाइबिलिटी नहीं है, आप एसेट बनने के लिए आप किस ढंग से यूजफुल होगे किसी भी चीज को। कोई भी देखते हो गाय क्यों पाल रहे हैं कि दूध देगी। अब जो गाय दूध देना बंद कर देती है तो लोग क्या करते हैं, छोड़ देते हैं उसको गौशाला में। बहुत सारे देखोगे कि जो आवारा पशु का प्रॉब्लम अभी चल रहा है, क्यों? बहुत सारे क्या होते हैं कि अब जैसे देखो क्या होता था पहले कि गाय को आपने सेल कर दिया तो उस गाय को जो भी है अपना बूचड़खाने में ले गए। अब बहुत सारे गवर्नमेंट ने है, स्टेट गवर्नमेंट ने है, आ, गो हत्या पे, गो मतलब गोबध पे जो है वो जो बूचड़खाने में ले जाकर के करने का, तो उस पे आपने बैन लगा दिया। अब बैन लगा दिया तो जो आदमी गाय पाल रहा था तो दूध वो दे रही है जब तक उसको खाना खिलाया, जब लगा कि अब ये बूढ़ी हो गई है, दूध अब नहीं देगी, अब इसके बच्चे नहीं होंगे, छोड़ दिया उसको ऐसे ही ये करके। तो क्यों? क्योंकि वो अब एसेट नहीं रहा, वो अब एक लाइबिलिटी रहा। तो इसी ढंग से आप सब इंटरव्यू में जाते हो, कहीं भी आप जाते हो, तो आपको ये होना चाहिए कि हम एक एसेट हैं, हम लाइबिलिटी नहीं है कंट्री के लिए। हम अपना एक प्रूव करेंगे कि हम अपने को प्रूव करने की कोशिश करेंगे, हम अपना जो भी हमारे पास अब तक की अपब्रिंगिंग हमारी हुई है, जब अब तक की जो हमारी एजुकेशन हुई है, इसमें हमने प्रॉब्लम सोल्व करने का कोशिश किया है। अब सम इंस्टांसेस आपको यदि दिए, कुछ कंडीशंस दिए, उस कंडीशन में क्या आप बिहेव करोगे। आपको कुछ सिचुएशन दे दिए, कुछ आपके सिनेरियो दे दिए, आपको कुछ, अ, ऐसी सिचुएशन सिनेरियो दिए कि आप उस, उसमें से किस ढंग का बिहेव करोगे। तो आपको प्रूव करना होगा कि हम एक सेंसिटिव पर्सन हैं, हम चीज़ों को समझते हैं, हम कोई भी एक्शन लेते हैं तो वो एक्शन रैंडम नहीं लेते हैं। वो जो हमारा टास्क होता है वो रैंडमनेस में नहीं होता है, उसमें रैंडम जो एलिमेंट है उसका अभाव होता है और जो मैं कुछ करता हूँ उसके पीछे लॉजिक है। अब समटाइम क्या होता है, कुछ ऐसे सिचुएशन में होते हो, कुछ ऐसे सिनेरियो में होते हो जहाँ आपके पास इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं होती है कि उस पर प्रॉपर तरीका से एनालिसिस करने लगो। अब जस्ट इमेजिन करो कि आप किसी यूनिट को, किसी फोर्स को ले जा रहे हैं तो और अचानक आपके ऊपर फायरिंग आ गई, तो सबसे पहला क्या काम होगा वहां? सबसे पहला काम आपका होगा कि एट इंस्टेंट आप अपने ट्रूप को ये करोगे, सब अपने अपने पोजीशन कुछ ऐसे जगह लो जहां कि आप डायरेक्ट फायरिंग रेंज में नहीं आओ। वो वहां फर्स्ट होगा, क्योंकि जब बुलेट फायर हो रहा है तो उसकी इतनी स्पीड होती है कि आपको वो प्रॉपर मंथन करने का टाइम नहीं देता है। At the instant quick decision वहां लेना होता है। 3000 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रहा है कोई बुलेट, कोई बुलेट जो है सपोज 800 मीटर पर सेकेंड, यानी 5 सेकेंड आप मिस किए, 1 सेकेंड इवन मिस किए, यू आर गोन। तो उस सिचुएशन में तुरंत क्विक एक्शन लेना होता है, क्विक एक्शन। उसके बाद अब सोचेंगे हाँ, अब जब लिटिल सेफ ये में आ गए तब वो सिचुएशन में। लेकिन जब हम जाते हैं कहीं भी तो ट्रूप को कुछ इंस्ट्रक्शंस रहता है कि ऐसी सिचुएशन आ जाए, सिनेरियो आ जाए। केस स्टडी क्यों पढ़ाया जाता है कि ऐसी सिचुएशन में ये पहले घटना हो चुकी है, तो इस एरिया में, इस, अ, सिचुएशन में ऐसे जाते हो तो इस ढंग से आपको एसओपी फॉलो करना है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर फॉलो करना है और उसके अनुसार एक्शन लेना है। तो आप, आपसे जब कोई क्वेश्चन पूछा जाता है क्या आप मैथ में आप बनाते हैं, मान लीजिए कि एक्स का वैल्यू ये, इसका वैल्यू एक्स है, या हम सौ रुपये में मान लीजिए कि कोई सामान हम सौ रुपये में बेचते, तो मान लेना है, ऐसा नहीं है कि सौ रुपये में हो सकता है उसका कीमत पांच हजार एक्चुअल में हो, सोल्व करेंगे तो पांच हजार आएगा, लेकिन हम मान लेते हैं कि सौ रुपया उसका कीमत है। तो उसी ढंग से आपको, आप एक्चुअल में अभी गए नहीं हैं, आप दांतेवाड़ा में अभी नहीं गए हैं, ओके, तो आपको ऐसा आपने अब तक का जो नॉलेज एक्वायर किया है, आपके ने रिटेन फिजिकल मेडिकल क्वालिफाई किए हुए आपको बहुत दिन हो गया, आप जनवरी में, कुछ लोग दिसंबर में ही क्लियर हो गए थे कि मेरा फिजिकल भी हो गया है, मेडिकल भी हो गया है, अब हम इंटरव्यू देंगे। वो तो ऑब्वियसली है लेट हो गया, डिले हो गया, अदरवाइज आपका कब का रिजल्ट आ गया हुआ होता। तो इतना आपको पता है कि हम Interview जा, में जा रहे हैं। अब Interview में ये नहीं ना पता है, ये रैंडम नहीं है ना कि जा रहे थे आप असिस्टेंट कमांडेंट के Interview में और आपको लेकर के चला गया इन्फोसिस में सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनाने हैं, बोले कि हम इन्फोसिस से ही भाग के आए हैं और फिर इन्फोसिस में फेंक दिया। नहीं, आपको पता है कि आप असिस्टेंट कमांडेंट ही बनोगे और इन फाइव पार्टिसिपेटिंग फोर्स में बनोगे। सबके अपने अपने वेबसाइट्स हैं, सबके पास कुछ इंफॉर्मेशन जो पब्लिक डोमेन में होना चाहिए उसको उन्होंने शेयर किया हुआ है। सबका विकिपीडिया पेज है, उसमें से वो किए हुए हैं। सबके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो कुछ कुछ टाइम में न्यूज़पेपर में देखोगे कि बीच बीच में उनके आर्टिकल आते रहते हैं। कोई पता चला कि उस फोर्स के आईजी हैं, जैसे आर के बीज और ऐसे ऐसे लोग हैं, जैसे सीबीआई वगैरह के डायरेक्टर, कुछ कुछ जो एक्स डायरेक्टर हैं वो रेगुलर रूप से कॉलम लिखते रहते हैं। तो कुछ कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिलते रहती है। अब जो इंफॉर्मेशन एक द हिंदू आप पढ़ रहे थे, द हिंदू में एडिटोरियल में सपोज किसी CAPF के आईजी ने कोई आर्टिकल लिखा है, तो अब वो आर्टिकल क्लासिफाइड नहीं है ना, क्लासिफाइड होता तो उसको लिखते नहीं। तो वो इंफॉर्मेशन जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो इंफॉर्मेशन आपके काम के लायक है, आपने उसको पढ़ा उन चीजों को। या फिर for example South Asia terrorism portal SATP है, हम uh, जब जॉब में थे तो एसएटीपी को रेगुलर रूप से एक्सेस करते थे। एक्चुअली अब उसमें से बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं आ रही है। उस समय जो केपीएस गिल जो आईपीएस ऑफिसर थे, केपीएस गिल उसके रेगुलर ऑथर थे उसमें चीज़ों को, तो जब वो थे तब तक उसमें बहुत सारी चीज़ें प्रॉपर आती रहती थी। अब आजकल तो अब चूंकि मैं अब जॉब में नहीं हूँ तो मैं उसको ज़्यादा ट्रैक नहीं करता हूँ, लेकिन जब मैं वहाँ था तो एसएटीपी को, साउथ एशिया टेररिज्म पोर्टल को रेगुलर रूप से ट्रैक करता था। ठीक है, तो आप उन चीज़ों को जब आप Interview में जा रहे हो तो चीज़ों को थोड़ा थोड़ा करके, या फिर इंटरनल सिक्योरिटी के कोई बुक को आपने बेसिक पढ़ा हो, को देखा हो, तो ये करना है। तो at the end of the day जो Interview बोर्ड है जो आपको मार्क्स देती है, तो वो ये चाहती है कि यस ये कैंडिडेट जो स्पेसिफिकेशन है वो कैंडिडेट डिजर्व करता है इतना। कुछ कैंडिडेट के पास कम इंफॉर्मेशन डाला हुआ है, कम इसके पास अचीवमेंट है, दैट्स फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड डिवीजन इसने ग्रेजुएशन में लाया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थर्ड डिवीजन लाया है उसके बावजूद भी ये अपना उस लेवल का, उस स्टैंडर्ड का है, अपने को प्रूव किया। इसने फोर्टी परसेंट मार्क्स सपोज लाया था अपने ग्रेजुएशन में, लेकिन यहाँ ये फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाया है और Interview बोर्ड में है, दैट्स मीन कि यहाँ निगेटिव मार्किंग एंड ऑल के बावजूद भी ये डिजर्व करता है। आपने लिखा मैं गोल्ड मेडलिस्ट 96.3%, तो 96.3% है, तो उसके अनुसार आप अपने को बताओ कि यहाँ रियली आप 96.3% लायक डिजर्व करते हो। आपने लिखा हुआ सर 96.3% आया और न्यूटन का दूसरा लॉ पूछा तो बोला सर हमको नहीं पता है। ठीक है, तो ये आपका निगेटिव जाता है। जो आप हो आपकी बैकग्राउंड अच्छी नहीं है, आप उस लेवल में नहीं हो, उसी लेवल में आपको प्रूव करो। हर कैंडिडेट अपने आप में अलग है। मैं इसी वजह से हर बार Interview का जब भी प्रिपरेशन करवाता हूँ, मैं हर कैंडिडेट को मोर और लेस इंडिविजुअल टाइम ज़्यादा देना उचित समझता हूँ। इंडिविजुअल उनके जो डाउट्स होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, क्यूरी होते हैं, उनको लेना मैं ज़्यादा पसंद करता हूँ, क्योंकि हर पर्सन यूनिक है। रिटर्न में सबको एक क्वेश्चन दे दिया जाता है Paper 1 Paper 2 में, फिजिकल में आपको सबको एक टाइप का एक तरह से किया जाता है, कोई ये नहीं है गोला फेंकना है 4.5 मीटर तो सबको 4.5 मीटर फेंकना है, फीमेल को नहीं फेंकना है तो नहीं फेंकना है। लॉन्ग जंप में मेल को 3.5 मीटर है तो 3.5 मीटर है, सबके लिए वही करें। ये कोई नहीं बोलेगा कि अच्छा अच्छा इनका हाइट तो जस्ट 167 सेंटीमीटर है तो इनको थोड़ा लेनियंटली ले दो, और जो जिनकी हाइट 182 सेंटीमीटर है उनसे बोलो 4 मीटर कम से कम फांदे, क्या ये मजाक कर रहे हैं? नहीं, सबके लिए 3.5 है मेल के लिए तो 3.5 ही रहेगा। लेकिन Interview में सबके पास एक क्वेश्चन नहीं रहेगा, सब पर्सन जो हैं उनके DAF अलग-अलग हैं। इवन शायद आप टू सिबलिंग्स हो, जैसे आप देखोगे कि ललित और मोहित, जिसका आप मैंने ऑलरेडी वीडियो में प्रेजेंट किया हुआ, वो ललित का फॉर एग्जांपल कई आपके प्रेजेंट किए हुए हैं कुछ उसके ऐसे और ये सारे राइटअप्स। ललित और मोहित 2 ईयर से कम कंटिन्यूसली 21 में भी दोनों भाई रिटर्न क्वालिफाई है, 22 में भी uh, दोनों भाई रिटर्न क्वालिफाई है। तो क्या उन दोनों का भी DAF में डिफरेंस है? क्यों? क्योंकि ललित ऑब्वियसली प्रिपरेशन कर रहा है, सीएससी का ये मेंस दे रहा, वो 2 टाइम्स इसका मेंस हो जाएगा, और ऑलरेडी ये कंटिन्यूअस ये ज़्यादा, चूंकि ललित एल्डर ब्रदर है, वो यंगर है मोहित, तो ललित और मोहित दोनों, लेकिन दोनों में बहुत सारा DAF जब उसके देखते हैं तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इवन if हाँ कुछ चीज़ें तो कॉमन है ना कि फादर मदर वो सेम है, होम टाउन सेम है, लेकिन उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से लेकर के सारी चीज़ें डाइवर्स है। तो अपने सिबलिंग्स होने के बावजूद भी आपका डिफरेंस है। तो हर कैंडिडेट जो है Interview में अलग-अलग है, उससे क्या पूछा गया ये मायने नहीं। कुछ कैंडिडेट से हमें प्रिपरेशन जो है वो वर्स्ट केस के लिए तैयार करना चाहिए और हमें एक्सपेक्ट जो है बेस्ट करना चाहिए कि यस जो कुछ हमने प्रिपेयर किया है उस आधार पे उसी अनुसार हमको क्वेश्चन मिले, लेकिन हमें प्रिपरेशन जो है वर्स्ट केस में जाना चाहिए। समटाइम कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि जिसका सिर्फ और सिर्फ जो है एकेडमिक्स पे ही चल जाता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनका मेजोरिटी जो है वो जॉब्स में चला जाता है, जॉब प्रोफाइल जो है, जो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं उसके बारे में भी उनसे पूछते रहते हैं। कुछ का है हॉबी, हॉबी कुछ का यूनिक टाइप का रहता है कि सर हम कार के बारे में स्टडी करते हैं, कुछ ऐसे लोग उसमें इंटरेस्टेड हो गए तो मेजोरिटी ऑफ वो सेक्शन जो है उसी से वो पूछने लगते हैं। कुछ है कि सर हमने डिफेंस Studies पढ़ा, इसका मतलब है कि हम डिफेंस में इंटरेस्टेड बहुत हैं, तो उसी पर उसका ये चला जाता है।
तो आपको वर्स्ट केस में प्रिपेयर रहना है। जो आप हो उस चीज को प्रेजेंट करो, कि उस चीज को प्रूव करो कि हम ऐसे हैं, ठीक है। अ, कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स रहता है तो आप मैसेज कर सकते हो eight five two seven one four six four nine eight या टेलीग्राम नंबर seven four zero four nine zero nine six six nine पे। जिनको भी प्रोग्राम, पेड प्रोग्राम ज्वाइन करना है वो आप मैसेज कर सकते हो। देखो कुछ चार्जेस हम इनिशियली कुछ ईयर में हमने फॉर एग्जांपल नो चार्जेस ये था, लेकिन ऑब्वियसली है किसी भी चीज़ को मैं हमेशा बोलता हूँ सर्वाइवल के लिए किसी भी अ, आपको विदाउट जीरो में नहीं सर्वाइव कर सकते हो। तो इस वजह से आपको लगता है कि यस मैं खुद से एबल हूँ, मैं ऑलरेडी मेरे पास एक्सपीरियंस है, मैं कर सकता हूँ, दैट फाइन। लेकिन जिनको लगता है कि यस ज्वाइन करने से कुछ फायदा हो सकता है तो आप कर सकते हो, आप मैसेज कर सकते हो। इवन फॉर एग्जांपल ऐसा नहीं है मैं कि ज्वाइन करना जरूरी है, आपके पास कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स होता है मेरे से जो पॉसिबल हो सकता है, मेरे से जो संभव होता है वो मैं उसको दूर करने की कोशिश करता हूँ। Okay, thank you.